प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज बेंगलुरु मैसुरु एक्सप्रेस वे का लोकार्पण करेंगे। 118 किलोमीटर लंबे हाईवे को करीब 8,480 करोड़ रुपए की लागत से बनाया गया है। इससे दोनों शहरों के बीच ट्रैवल टाइम घटकर आधा हो जाएगा। अभी बेंगलुरु से मैसूर पहुंचने में तीन घंटे का समय लगता है, लेकिन ये हाईवे शुरू होने के बाद दोनों शहरों के बीच की दूरी सिर्फ पिचहत्तर मिनट में तय की जा सकेगी। इसके अलावा PM मोदी कर्नाटक में होसापेट रेलवे स्टेशन का भी उद्घाटन करेंगे। इस स्टेशन को हम्पी के स्मारकों की तर्ज पर डेवलप किया गया है। वे मैसूर खुशहाल नगर फोर लेन हाईवे का शिलान्यास भी करेंगे। बानवे किलोमीटर का ये हाईवे 4130 करोड़ में तैयार किया जाएगा। इस परियोजना से बेंगलुरु के साथ खुशहाल नगर की कनेक्टिविटी भी बेहतर होगी।